इंदिरापुरम की शान माने जाने वाला Swarna Jayanti Park आज एक उजाड़ जंगल बन गया है। 20 साल तक पाल पोस कर बड़े किए गए पेड़ आज नगर निगम और GDA के अधिकारियों की आपसी खींचतानी और अनदेखी की वजह से सूखने की कगार पर हैं। पिछले एक साल से कोई देखरेख न होने की वजह से पूरा पार्क बर्बाद हो रहा है। GDA और नगर निगम के अधिकारियों की अनदेखी और सुनवाई न होने के कारण पिछले 10 दिनों से भाजपा मंडल की टीम Swarna Jayanti Park में साफ सफाई करके फौरी तौर पर लोगों को गंदगी से कुछ राहत देने में लगी हुई है तथा इसमें स्थानीय नागरिकों का भी बहुत साथ मिल रहा है। ये बड़े ही दुख की बात है कि सभी जगह भाजपा की सरकार और जनप्रतिनिधि होने के बाद भी उनमें हुई समन्वय नहीं बन पा रहा है। इस पे वार्ड इक्यासी की पार्षद मंजुला गुप्ता का कहना है कि कई बार इस बारे में लिखित कंप्लेंट कर चुकी है तथा अधिकारियों से कई बार इसकी शिकायत भी कर चुकी हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं है। अभी तीन दिन से विधायक सुनील शर्मा जी ने कुछ लोगों को टेम्परेरी Swarna Jayanti Park में पेड़ों की कटिंग आदि के लिए लगाया है, लेकिन ये इसका समाधान नहीं है क्योंकि Swarna Jayanti काफ़ी बड़ा पार्क है तथा इसके साथ वहाँ पेड़ों की सिंचाई के लिए भी इंतज़ाम करना पड़ेगा तथा पूरे पार्क में शाम के बाद अंधेरा छाया रहता है, जिससे वहाँ कोई भी असामाजिक कार्य होने का भय बना हुआ है। भाजपा मंडल का कहना है, जब तक पार्क का टेंडर नहीं दिया जाता वह लोग इस श्रमदान को चालू रखेंगे।